Hello Everyone, Welcome to Arrive Online Classes. This is Praveen here. Today's MCQ for Biology is Carbon Dioxide Combines with Hemoglobin to Forms. Last MCQ में हमने देखा था कि किस तरह से Oxygen जो है Hemoglobin के साथ Bind करके Transport होती है Within Blood. आज का जो MCQ है वो रहेगा CO2 के लिए. तो पहले तो Combined किस के साथ होती है Hemoglobin के साथ? यह Related है आपका Transport of Gases से Topic. तो Students इसका थोड़ा से Concept आपको Clear होना चाहिए. कुछ चीज़े में आपको बताऊंगी. जैसे कि CO2 है, यहाँ पे हम CO2 की बात कर रहे हैं. तो यह जो है About 70% Transport होती है As By Carbonate Ions. और RBCS के साथ Hemoglobin के साथ Usually 20-25% यह Transport होती है. तो यह भी आपको ध्यान में रखना है. इसके साथ जब Carbon Dioxide जो है, Bind हो जाती है Hemoglobin के साथ, तो यह Molecule कौन सा बनाती है? यह बनाती है Carbon Amino Hemoglobin. ठीक है Hemoglobin. कई बार Student Exam में क्या कर देते हैं, इस वर्ड को आप नोट कर लीजे. इसी की तरह दूसरा वर्ड है, जो आपका है Carboxy Hemoglobin. तो कई बार Student इसको करेक्ट करके आ जाते हैं. Student यह जो Compound बनता है, यह Molecule जब बनता है, यह बनता है जब Carbon Mono Oxide कंबाइन करती है Hemoglobin के साथ. तो आप ध्यान रखेंगे कि कब कौन सा Compound यह कौन सा Molecule जो है वो बन रहा है, क्योंकि बहुत Important होता है. अब बात करते हैं, बाइकार्बोने टाइन कब बनते हैं और कैसे बनते हैं, जब क्या होता है, Carbon Dioxide एंटर करती है Blood के अंदर, यह मान लो Blood में पहुंच गई, तब क्या होगा, यह Combine कर लेती है Water के साथ, प्लस मैं यहां लिख देती हूँ Water, Reaction होते हैं और यह क्या बनाते हैं, पहले तो यह Carbonic Acid बनाते हैं, Carbonic Acid फिर बाद में Carbonic Acid dissociate हो जाता है, तूट जाता है, Carbonic Acid मैं शौट फ़र्म में लिख रहे हैं यहां पर, यह क्या बना देता है, Hydrogen Ions बनाएगा, प्लस Hydrogen Ions के साथ और क्या बनेगा, Bicarbonate Ion, CO-3, यह हैं Bicarbonate Ion, और इनकी फ़र्म में जो है, Transport होती है, About 70% of Carbon dioxide, इन Ions के साथ जो है, वो, एक तरह से Transport होती है, आप देख पा रहे हैं, ठीक हैं, तो यह आपको सारे कुशिन याद रखने हैं, और जितना मैंने आपको बताया, कि कौनसा मॉलेक्यूल बनाती है, तो आप यह हीमोगलोबिन बनता है, जब हीमोगलोबिन औक सीजन के साथ बाइंड करती है, यह सारे कुशिन बहुत इंपोर्टेंट है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच पर वाचिंग, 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 और नाइस टाइम, और टेक केर,